नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं गर्भावस्था के तीसरे महीने में गर्भवती स्त्री को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। गर्भावस्था से पहले आप सिर्फ अपने लिए खा रही थी और अपनी पसंद का खा रही थी, लेकिन अब आप सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि आने वाले नन्हे शिशु के लिए भी खा रही हैं। ऐसे में यह जरूरी है कि आप अपने खान पान का खास ख्याल रखें। आपको इस अवस्था में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें। गर्भावस्था के तीसरे महीने में क्या खाएं? विटामिन सिक्स से भरपूर खाद्य पदार्थ। इस महीने जी में चलाने की समस्या बहुत ज़्यादा होती है, इसके लिए आप विटामिन बी सिक्स से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन करें। अंडे, हरी पत्तेदार सब्जियां आदि अपने खान पान में शामिल करें। ताज़े फलों का रस। गर्भावस्था में ताज़े फलों का जूस पीना फायदेमंद होता है। यह आपको सभी जरूरी विटामिन देता है। कार्बोहाइड्रेट। गर्भावस्था में कार्बोहाइड्रेट लेना जरूरी है। इसके लिए साबुत अनाज के साथ साथ गेहूं के आटे की ब्रेड, चावल व आलू अपने खान पान में शामिल करें। मीट। अगर आप मांसाहारी हैं तो गर्भावस्था के दौरान मीट का सेवन करें। बस ध्यान दें कि यह मीट अच्छी तरह से पका हुआ हो। आयरन और फोलेट। प्यारे दोस्तों, गर्भ में बच्चे के विकास के लिए आयरन और फोलेट बहुत ज़रूरी है। इसकी कमी से शिशु में कई तरह के शारीरिक विकास होने का खतरा रहता है, इसलिए अपने खान पान में आयरन और फोलेट को ज़रूर शामिल करें। इसके लिए चुकंदर, चीकू, ओटमील, बीन्स, संतरा, आलू, ब्रोकली, अंडा और हरी सब्जियां जरूर शामिल करें। डेयरी उत्पाद। चूँकि कैल्शियम की जरूरत आपको और आपके शिशु दोनों को ही है, तो इसके लिए अपने खान पान में डेयरी उत्पाद शामिल करें। इसके लिए दूध, दही, पनीर व घी आदि का सेवन करें। गर्भावस्था के तीसरे महीने में क्या नहीं खाना चाहिए? हम बताने जा रहे हैं गर्भावस्था के तीसरे महीने में गर्भवती स्त्री को क्या नहीं खाना चाहिए। जंक फूड और शराब। गर्भावस्था के तीसरे महीने में जंक फूड, शराब व तंबाकू आदि से परहेज करें। इसके अलावा चाय, कॉफ़ी व चॉकलेट आदि का सेवन कम करें। सी फूड। बेहतर यही होगा कि इस दौरान सी फूड से परहेज करें, क्योंकि इनमें उच्च मरकरी हो सकती है जो भ्रूण के लिए हानिकारक होती है। डिब्बा बंद खाना। गर्भावस्था के दौरान डिब्बा बंद चीज़ें ना खाएं, फिर चाहे वो अचार हो या जूस। दरअसल इन्हें लंबे समय तक चलाने के लिए कुछ केमिकल इनमें मिलाए जाते हैं जो सेहत के लिए हानिकारक होते हैं। कच्चा मांस और कच्चे अंडे। गर्भावस्था के इस दौरान कच्चा मांस और कच्चे अंडे ना खाएं। इसमें साल्मोनेला व लिस्टेरिया नामक बैक्टीरिया होता है जो भ्रूण पर बुरा प्रभाव डालते हैं।
प्यारे दोस्तों, गर्भावस्था के तीसरे महीने के लिए आपको किस प्रकार के व्यायाम करने चाहिए वो भी अब हम आपको बताने जा रहे हैं। वेट ट्रेनिंग, गर्भावस्था के तीसरे महीने आप वेट ट्रेनिंग कर सकती हैं। इससे शरीर मजबूत होता है और गर्भावस्था के भार को सहने के लिए शरीर को तैयार किया जा सकता है। सप्ताह में दो बार वेट ट्रेनिंग की जा सकती है। रनिंग, अगर आप पहले से रनिंग करती हैं तो इस दौरान रनिंग करना फ़ायदेमंद हो सकता है, लेकिन ध्यान रहे कि आप किसी टूटी फूटी सड़क पर रनिंग ना करें और रनिंग बहुत तेज़ ना करते हुए धीरे धीरे करें। जैसे ही आप थकने लगे रनिंग करना तुरंत बंद कर दे। स्विमिंग, गर्भावस्था के शुरुआती दौर में तैराकी करना फ़ायदेमंद माना जाता है। पानी में आपका वज़न ज़मीन की तुलना में हल्का होता है, जो आपको आराम देगा। ध्यान रहे कि हमेशा किसी प्रशिक्षक की निगरानी में ही तैराकी की जाए। सैर करना, गर्भावस्था के तीसरे महीने में सुबह शाम की सैर आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रह सकती है। इसे आप तरोताज़ा महसूस करेंगे और रक्त संचार भी सुचारू रूप से होगा।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।